दोस्तों आज टिक टॉक एप का इस्तमाल करते हुए ना जाने कितने लोग पूरे इंडिया में एक नॉर्मल सेलिबरिटी से भी ज़्यादा फेमस हो चुके हैं कुछ लोग तो टिक टॉक पर कड़ी महनत करने के बाद इस मुकाम को हासिल करते हैं और वहीं दूसरे तरफ कही लोगों के सिर्फ एक टिक टॉक वीडियो उन्हें पूरे इंडिया में वाइरल कर देती है दोस्तों आज माँ आपको इस वीडियो में दो ऐसे ही टिक टॉक सेलिबरिटी से बारे में बताऊंगा जिन्होंने केवल अपनी एक एक वीडियो से पूरे इंडिया में अपना खूब नाम कमा लिया है पहले नमबर पर आती हैं गीमा और आसी और दूसरे नमबर पर है विश्नु परिया दोस्तों आज माँ आपको इस वीडियो में इन दोनों की बायगरफी बताऊंगा और इनमेंसे कौन नमबर वन टिक टॉक इस्टार है इसके बारे में भी बताऊंगा तो सबसे पहले बात करते हैं गीमा और आसी की इनका जैनम 1977 में को दिल्ली में हुआ गीमा का असली नाम है गरीमा इनके मन में बच्पन से ही एक एक्टरस बनने के चाहती जिसे पूरा करने के लिए इन्होंने मॉडलिंग में भी अपना हाथ अजमाया लेकिन मॉडलिंग में इन्हें ज़्यादा काम्या भी नहीं मिल पाई और इसी दोरान ये अपनी टिक्टॉक पर भी वीडियोस बनाती थी लेकिन सुरुवाती समय में इनकी वीडियोस पर 200-300 व्यूस से ज़्यादा कभी व्यूस नहीं आते थे लेकिन इन्होंने कभी भी अपनी वीडियोस के व्यूस पर धियान नहीं दिया और अपनी वीडियोस बनाना कॉंटिन्यू रखा अब इन्होंने अपनी एक वीडियो में बन टाई के रैप बहुत हार्ड पर बनाई और इनकी ये वीडियो पूरे इंडिया में कितनी ज़्यादा वाइरल हुई ये तो हम सभी जानते ही हैं दूसरी तरफ आती है विष्णू परिया इनका जन्म औरंगाबाद महराष्टर में हुआ इन्होंने टिक टॉक पर वीडियोस बनानी दूसरे लोगों को देखकर सुरू की शुरूआते समय में इन्होंने भी टिक टॉक पर खुबी श्ट्रगल किया और अपने टिक टॉक अकाउंट पर बहुत सारी वीडियोस अपलोड करने के बाद भी इनकी वीडियोस को बिल्कुल भी पॉपलियाटी नहीं मिली लेकिन उसके बाद इनकी एक वीडियो काफी ज़्यादा वाइरल हुई जिसने इनी रातो रात एक टिक टॉक स्टार बना दिया दोस्तों ये दोनों ही अपनी टिक टॉक पर एक एक वीडियो के चलते इंडिया में फेमस हुए लेकिन दोस्तों गीमा और आसी बहुत मेक अप के बाद अपनी वीडियोस बनाती है और वहीं दूसरी तरफ विष्णू प्रिया बिलकुल नैचुरल है दोस्तों आपका इन में से कौन फेवरेट है आप हमको कमेंट करके जरूर बताएं आपका कीमती समद देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद और अगर आप ऐसी वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अगर आप ऐसी वीडियो आगे भी देखना चाहते हैं तो आप हमारे इस चैनल को सस्क्राइब कर सकते हैं